विदिशा में लोग नए साल का स्वागत अपने अपने तरीके से कर रहे हैं तो वहीं युवाओ का एक ग्रूप अनूठे ढंग से नए साल का स्वागत कर रहा है और लोगों को दूद पिला कर शराप छोड़ने का आग्रह कर रहे हैं विदिशा में युवाओं का एक समूद जो आसरा अपनों का नाम से समासेवा का काम करता है उन लोगों ने नए साल का स्वागत कुछ अनूठे अंदाज में किया उन्होंने सहर के नीम ताल चौराहे पर एक स्टॉर लगा कर लोगों के लिए केसर वाला दूद पिलाया और कि सराप से नाता तोड़ो और दूद से नाता जोड़ो ताकि सरीर स्वस्तर है इसके साथ ही लोगों को यातायात नियमों का पालन करने की भी सलाह दी युवाओं के काम को देखते हुए विधायक ससांग भारगव भी पहुचे और युवाओं के काम की तारीफ की इसके साथ ही उन्होंने भी लोगों से सराप छोड़ने का आग्रह किया। कारिक्रम के लिए लगभग 1000 लीटर दूद इकठा किया गया है लगभग 10,000 लोगों को दूद पिलाए गया युवाओं के इस ग्रूप ने एक जनवरी 2022 को जिला चिकित साले में लोगों को साम के वक्त का खाना खिलाने का भी संकल्प लिया था और वह आज भी अनवरत जार पिलाई हैं जो लोग भी करते हैं हम लोग सब परस्टनली करते हैं बाकी भग 1000 लीटर दूद वित्रन करेंगे हम उमको यह मैसेज है हमारा की लोग क्या है नए साल पे दारू पिकर उसकी शुरूआत करते हैं तो हमारा संदेश यह है कि दारू नहीं आप दूद से नए सा हमारे यहां मिल रहा है आइश्मान भार्त निरामे योजना कालाव आइश्मान जन आरों के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलब्द है हमारे यहां लेजर कैंसर अस्थी रोग एंडोस्कोपी लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलब्द है नैशनल होस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्द करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइस मांस से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 96912885600 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 86028859900 पर